सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। आज की इस खास वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम को अपडेट कैसे करेंगे और साथ ही शाला दर्पण और स्टाफ विंडो के अंदर स्कूल लॉगिन में और स्टाफ विंडो जो आप कार्मिक पर्सनल लॉगिन होती है वहाँ पर क्या अपडेट्स आए हैं आपके नाम को लेकर। जिस प्रकार आप सबको पता है कि टीएएफ भरने का दौर अभी जारी है और अभी जो है साथ ही आपके नाम अपडेशन और आधार नंबर और ईमेल आईडी जो है अपडेशन का कार्य भी चल रहा है। तो कई शिक्षक साथियों को इसमें परेशानी आ रही थी कि उनके नाम के अंदर गैप होने के कारण वो इसका आधार जो है ऑथेंटिकेट नहीं कर पा रहे थे। तो इस गैप की समस्या को सॉल्व करने के लिए उन्होंने कुछ अपडेट दिया है। साथ ही जो है पीओ या फिर जो संस्था प्रधान है वो किस प्रकार से अपने कार्मिकों को चेक करे कि किनका जो है रिकॉर्ड क्लियर हो चुका है, यानी कि उनका ऑथेंटिकेट हो चुका है और किन किन का नहीं हुआ है, तो किस प्रकार वो मॉनिटरिंग करें, ठीक है। या फिर ऐसे कई शिक्षक हैं जिनको कि अभी भी इन चीज़ से अवगत नहीं हो पा रहे हैं किन्हीं कारणों से, जहाँ पर नेटवर्क की प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत सारी समस्याएं हैं। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर आप जो है वहाँ तक मॉनिटरिंग करके उनको किस प्रकार पहुँचाएं, तो सभी को ये करना अनिवार्य है और उन तक अवगत कराना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो आज की इस खास वीडियो के अंदर मैं शुभम कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस खास क्लास के अंदर मैं आपको दो तरह की चीज़ें बताऊंगा। एक तो है संस्था प्रधान या पीओ लॉगिन करके किस प्रकार पता लगाए कि किन कार्मिकों का आधार वेरिफिकेशन हो चुका है, ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर अपडेशन हो चुका है और किन का नहीं हुआ है। और दूसरी एक बात हमें बताऊंगा कि किस प्रकार से आप जो है नया अपडेट जो स्टाफ विंडो के अंदर आया है उससे आप अपने नाम को खुद वेरीफाई कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला शुरू करते हैं। आप यहाँ पर स्टाफ लॉगिन की बजाय हम यहाँ पर पहले करेंगे शाला दर्पण लॉगिन, जो है आपकी विद्यालय लॉगिन शुरू करते हैं। इसके बाद देखिए कैप्चा डालना है और यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। इसके अंदर हमें जाना है स्टाफ के अंदर। स्टाफ के जाने के बाद यहाँ पर एक नया मॉड्यूल आया है एम्प्लॉय आइडेंटिटी verification स्टेटस, इस पर हमें क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद अगला विंडो खुलेगा जिसके अंदर आपको ये इंस्ट्रक्शन पढ़ लेने हैं। यहाँ पे कि प्रत्येक कार्मिक या अधिकारी का ईमेल, मोबाइल, आधार वेरिफिकेशन होना आवश्यक है। यह प्रोसेस कार्मिक अधिकारी द्वारा स्वयं किया जाना है यहाँ पर, और इसके लिए आवश्यक जो प्रोग्राम है वो स्टाफ विंडो में दिया हुआ है और पहले भी आप जो है टीएफ भरने के दौरान उसको कर रहे थे। आपके माध्यम से इस बारे में उन्हें सूचित किया जाना है। वेरिफिकेशन सूचना संबंधित कॉलम में हरे कलर में दर्शाई जाएगी। अगर वेरिफिकेशन हो गया है तो वो ग्रीन कलर में आएगा और अगर नहीं है तो वहाँ पर वो रेड कलर से शो करेगा, नॉट वेरीफाइड लिखा हुआ आएगा। ध्यान दें कि प्रत्येक कार्मिक का आधार, ईमेल, मोबाइल स्वयं का होना आवश्यक है, यानी कि दूसरे का अल्टरनेट नहीं चलेगा, सभी स्वयं का ही होना चाहिए। अगर किसी कार्मिक का आधार ऑथेंटिकेट नहीं हो पा रहा है तो कार्मिक के आग्रह पर उनका जन्मतिथि, जेंडर सूचना जैसी आधार कार्ड में दी हुई है, आप पी टेन फॉर्मेट द्वारा आपके स्तर पर बदला जाना अपेक्षित है। अगर यहाँ से उसको चेंज कर सकते हैं तो प्रपत्र 10 में जाकर आप जो है कार्मिक का डाटा चेंज कर सकते हैं। कहाँ से? आप यहाँ से पीओ लॉगिन या फिर विद्यालय लॉगिन से कर सकते हैं। इसके बाद में देखिए अगर जो है पी टेन फॉर्मेट में कार्मिक विवरण सही है तो कार्मिक स्तर से आधार कार्ड में आवश्यक परिवर्तन करवाया जाना अपेक्षित है। इसका आप करेक्शन कहाँ से करेंगे? आप टेंथ की मार्कशीट देखकर उसमें से करेक्शन कर सकते हैं कि जो एक्चुअल में उनका नेम वगैरह क्या है, डेट ऑफ बर्थ है, नेम है, वो सारी चीज़ आप उसमें ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। इसके बाद में अगर वहाँ पे सही है तो वो डाटा आप आधार में चेंज करवाइए, जिसके लिए मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि आप नाम करेक्शन किस प्रोसेस से करवा सकते हैं। उसके अलावा आगे देखिए, जैसे कि यहाँ पर आप जो आपने विद्यालय लॉगिन खोल रखा है, यहाँ पर मॉनिटरिंग कैसे करेंगे, किन किन जो है शिक्षकों का ये वेरीफाई हो चुका है। तो आप यहाँ पर मोबाइल वेरिफिकेशन, ईमेल वेरिफिकेशन और आधार वेरिफिकेशन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं मोबाइल वेरिफिकेशन के अंदर, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कार्मिकों की लिस्ट खुल जाएगी और यहाँ पर जिसका वेरीफाई हो चुका है उसका यस यहाँ पे वेरीफाइड ग्रीन कलर में आ जाएगा और जिसका वेरीफाइड नहीं हुआ है वहाँ पर ये नॉट वेरीफाइड लिखा हुआ आ जाएगा। तो आप उन्हें सूचित कर सकते हैं कि आपका जो है ये वेरीफाइड नहीं हुआ है, इसे आप तुरंत करवाइए। इसके बाद में आता है ईमेल वेरिफिकेशन का। ईमेल वेरिफिकेशन पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कार्मिक का सारा डाटा खुल जाएगा और यहाँ पर ईमेल आईडी आ जाएगी, शो करेगी और यहाँ पर वेरीफाइड और नॉट वेरीफाइड स्टेटस यहाँ पे बता देगा। जिसका भी वेरीफाइड हो चुका है उनका वेरीफाइड लिखा आएगा और जिसका वेरीफाइड अभी तक ईमेल आईडी नहीं हुई है उनका नॉट वेरीफाइड लिखा आएगा, जिससे आप उन्हें सूचित करके वो वेरीफाइड करवा सकते हैं। अगला है आधार ऑथेंटिकेशन का। आधार के अंदर देखिए यहाँ पर जिसका ऑथेंटिकेट हो चुका है उनका ऑथेंटिकेट आ जाएगा, ऑथेंटिकेटेड, और अगर नहीं हुआ है उनका अनऑथेंटिकेटेड शो करेगा। अब ये तो थी आपके द्वारा मॉनिटरिंग की बात। अब देखिए, अब जो अपडेशन है वो कर, किसको करना है, वो करना है इसके अंदर कार्मिक को स्वयं करना है, और कहाँ से होगा, वो होगा अपनी स्टाफ विंडो से। ठीक है, तो चलिए स्टाफ विंडो पर चलते हैं। स्टाफ विंडो पर चलते ही जैसे लॉगिन करेंगे तो इस प्रकार का फर्स्ट इंटरफेस आपके सामने खुल कर आएगा। इसे आप यहाँ पे जो थ्री लाइन है उस पर जाएंगे तो यहाँ पर ये इंटरफेस सारे खुलेंगे। इसके अंदर देखिए नया मॉड्यूल जो जुड़ा है यहाँ पे वो है आइडेंटिटी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन। इसके अंदर देखिए आपको क्या करना है, पहले जो समस्या आ रही थी उनका जो है समाधान किया गया। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे आएगा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद जो है ये चीज़ आपके सामने खुल के आएगी। अब देखिए इसमें आपको क्या करना है, ये जो सारी प्रोसेस वो पहले दे रखी थी वही सारा डाटा इसके अंदर है, आपको पढ़ लेना है इसे। अब देखिए यहाँ पर जो आ रहा था ऑथेंटिकेटेड, ये तो हो चुका है, लेकिन देखिए एक और समस्या क्या, आपके नाम के स्पेस के कारण जो है नहीं हो पा रहा था, तो स्पेस अब यहाँ से भी आप क्लियर कर सकते हैं। इसका जो करेक्शन है वो युद्ध स्तर पर चल रहा है कार्यक्रम, और सारा जो काम है एकदम फटाफट हो रहे हैं, लेकिन कई जो शिक्षक के हैं वहाँ स्पेस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, तो इसको उन्होंने क्या किया, जनरल प्रॉब्लम मानते हुए इसको सभी को आप वेरीफाई कर सकते हैं। स्पेस के अलावा नया देखिए, यदि नाम में स्पेस के कारण आधार सत्यापन नहीं हो पा रहा है तो नाम में स्पेस जोड़कर या हटाकर कोशिश करें। नाम में स्पेस के अलावा कोई भी परिवर्तन मान्य नहीं होगा। इसके उपरांत भी आधार सत्यापन नहीं हो पा रहा है तो शाला दर्पण विद्यालय में लॉगिन पर उपलब्ध हेल्प सेंटर लिंक पर प्रयोग करें। और हेल्प सेंटर की जो जानकारी थी वो मैंने आपके लास्ट वीडियो के अंदर मैंने बताई थी कि किस प्रकार हेल्प सेंटर पर जाकर आप अपना नाम अपडेट करवा सकते हैं। अगर स्पेस की प्रॉब्लम है तो आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं स्टाफ विंडो से, और अगर वो नहीं है तो आप ये जो शाला दर्पण पर लॉगिन करके स्टाफ जो हेल्प सेंटर है वहाँ से क्लिक करें। इसका मैंने वीडियो बनाया था, बहुत ही शानदार वीडियो बनाया था, जिसको आप आई बटन पर देखकर उसमें वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो ये था जो प्रोसेस थी इसको पूरा करने की। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और सभी शिक्षक साथियों तक इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और भी आने वाले नई वीडियो की अपडेट जानने के लिए बेल आइकन दबाना नहीं भूले ताकि सबसे पहले अपडेट आपको मिले।